जहीं दोस्तों मैं कगंदी पाप सभी का स्वागत करता हूँ ब्राउट ग्रूप ओफ NCC YouTube चैनल पर और अगर आप NCC जोइन करना चाते हैं तो ये बात आपको पता होगी कि जब हम NCC जोइन करते हैं तो मेंले उसके तीन स्टेप होते हैं एक हमारा फिजिकल टेस्ट होता है सबसे पहले जिसके अंदर आपकी रणिंग होती है पुश अप होती है, पुल अप होती है सेकिंड हमारा टेस्ट होता है जिसके अंदर आपसे जीके से रिलेटिड और NCC से रिलेटिड कोस्टन पूछे जाते है और तीसरा हमारा क्या होता है? इंटरव्यू होता है, ठीक है? बेसिकली यही प्रोसीजर होता है, NCC में सलेक्ट होने के लिए, अलग-लग जगहां पर यह जो सलेक्शन प्रोसीजर है, वैरी कर सकता है तो आज हम बात करें जो आपका टेस्ट होता है जिसमें जिक केसे और NCCC related question पूछे जाते हैं तो उसमें जो important question पूछे जाते हैं उनको हम यहाँ पर discuss कर रहे हैं ठीक है तो आज की class का जो सबसे पहले question है वो है आपकी screen के उपर कि छेतरफल की दरिष्टी से बारत का विसो में कौन सा स्थान है तो छेतरफल की दरिष्टी से बारत का विसो में जो स्थान है वो सातवा स्थान है अगर पूछा जाए कि सबसे बड़ी कंट्री कौन सी है एरिया वाइस तो सबसे बड़ी कंट्री जो है वो है रश्या यानि कि रूश छेतरफल वाइस सबसे बड़ा देश है और उसके बाद में साथवे नंबर पर हमारा भारत देश आता है दूसरा कोशन यहाँ पर है कि जनसंख्या की दरिष्टी से बारत का विसो में कौन सा स्थान है तो जनसंख्या की दरिष्टी से जो बारत का विसो में स्थान है वो दूसरा स्थान है पहले नंबर पर कौन सा देश आता है पहले नंबर पर जनसंख्या वाई जाता है चाइना चाइना में सबसे जादा लोग रहते हैं जनसंख्या के हिसाब से नेक्स्ट कोश्चन की तरफ अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट कोश्चन यहां पे पूछ रखा है कि बारत के उत्तर में कौन-कौन से देश सितत हैं तो यहां पे देखो आपको समझना है याद नहीं करना है रटना नहीं है सिरफ आपको समझ के चलना है कि यह हमारा नोर्थ होता है यह साउथ होता है यह इस्ट होता है यह वेस्ट होता है ये दक्षिन दिशा होती है ये पुरव दिशा होती है और ये पस्चिम दिशा होती है आपको पता होगा कि बारत के उत्तर में हिमाले है और हिमाले से स्टे कौन कौन से देश है एक चीन हो गया नेपाल हो गया और भुटान हो गया ये बारत के उत्तर में देश सितत है नेक् बंगलादेश को पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था बंगलादेश कब बना था बंगलादेश बना था 1971 में बंगलादेश को आजाद किस ने करवाया था भारत ने करवाया था जब भारत पाकिस्तान का 1971 का वोर हुआ था और इस वोर के अंदर सबसे जाद जो पाकिस्तान के सैनिकों ने आतम समर्पन किया था, उन्हें बंदी हमने बनाया था, लग भग 93,000 सैनिक थे, ये किसी भी वोर हिस्ट्री का सबसे बड़ा आतम समर्पन है, सबसे बड़ा हमने युद्बंदी बनाया था, इने, नेक्स्ट कोश्चन है यहाँ पे कि बारत के पस्चिम में कौन सा देश है, पस्चिम में अगर हम बात करें, यानि कि वेस्ट साइड, इस साइड अगर हम बात करते हैं, तो यहाँ पे कौन सा देश है, यहाँ पर है पाकिस्तान, नेक्स्ट कोश्चन की तरफ अब हम बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट कोश्चन है कि बारत के दक्षिन पस्चिम में कौन सा सागर है इसको भी देखो बड़े ही द्यान से समझते हैं आपको पता है ये इंडिया का नीचे वाला पार्ट है अगर इसे यहाँ पर मानते हैं तो दक्षिन पस्चिम एक बार के लिए इस साइड हमारा होता है अरब सागर अगर इस साइड की बात करते हैं तो यह हमारा होता है बंगाल की खाड़ी इस साइड हमारे है यहाँ पर बंगाल की खाड़ी और सबसे नीचे वाली साइड बिलकुल दक्षिन में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे हमारा हिंद महा सागर यहाँ पे क्या है भई हिंद महा सागर है अब यहीं से सारे के सारे कोश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे दक्षिन पूरव की बात करते हैं आपको पता है यह डारेक्शन है दक्षिन पूरव तो यहां पे कौन सा सागर है अरब सागर है अगर बारत के दक्षिन में कौन सा मासागर है बिल्कुल दक्षिन की बात कर रहें यानि कि सब से निचे साउथ की बात करें तो हिंद मासागर है और इस साइड अगर पूछा जाएगा तो यह आ जाएगा कि दक मैंने बोला तो ठीक था कि दक्षिन पस्चिम की बात करें ये हमारा दक्षिन हो गया ये पस्चिम हो गया दक्षिन पस्चिम की बात करें तो यहां पे अरब सागर है दक्षिन पूरव की बात करें तो यहां पे बंगाल की खाड़ी है और दक्षिन की बात करें तो यहां पे तो वो देश से अलग करते हैं मयानमार से मयानमार यानि कि इस साइड नोर्थ इस्ट वाली साइड मनार की खाड़ी और पाक जल्डमरूमद्य बारत के किस देश से अलग करते हैं सिरलंका से तो भारत को सिरलंका से कौन सा जल्डमरूमद्य अलग करता है तो उसका नाम है भई पाक जलडमरू मद्द है ये बात आपको ध्यान रखनी है Very important question है Next question देखें यहाँ पे कि समपूर्ण भारत का अकांक्षिय विस्तार कितना है तो समपूर्ण भारत का जो अकांक्षिय विस्तार है क्या है next question कि बारत के मद्दे से कौन सी रेखा गुजरती है तो बारत के रेखा से जो रेखा गुजरती है वो हमारी है करक रेखा कौन सी रेखा गुजरती है करक रेखा गुजरती है और करक रेखा कितने पे होती है साड़े 23 डिगरी पे होती है कितने पे होती है, 23 डिगरी पे होती है, 23 डिगरी नोर्थ 23 डिगरी नोर्थ को हम करक रेखा कहते हैं क्या कहते हैं, 23 डिगरी नोर्थ को हम करक रेखा कहते हैं ये बात भी आपको ध्यान रखनी है नेक्स्ट है यहां पे कि बारत के उत्तर से दक्षिन तक विस्तार कितना है तो देखो अगेन वही वाली चीज यहां पे यह map बड़ा helpful होगा अमारे लिए North, South, East और West अगर इस तरीके से हम देखते हैं कि उत्तर से दक्षिन जो हमारी ऐसे जो लंबाई है वो कितनी है तो उत्तर से दक्षिन है हमारी 3214 किलोमेटर और दक्षिन से यहां पे क्या पूछी गई है पूरव से पस्चिम कि अगर पूछी जाए तो वो हमारी 3933 किलोमेटर यानि कि उत्तर से दक्षिन उपर से नीचे अगर पूछा जाए तो 3214 किलोमीटर है बारत का जो विस्तार है और पूरव से पस्चिम पूछा जाए तो 3933 किलोमीटर है यानि कि 2933 किलोमीटर है यह very important question आपको ध्यान दखना है भई next अब यहाँ पे देखो next हमारा question क्या है next हमारा question यह है कि जो अंडमान निको बार दवीप समुए वो कहाँ पर स्थेत है देखो मैं दोबारा से आपको बताता हूँ ऐसे हमारा यहाँ पे नीचे इंडिया था ठीक है यहाँ पे अमारा इस side कोन सा था अरब सागर इस side कोन सा हिंद महासागर नीचे कोन सा है हमारा हिंद महासागर इस side कोन सा है बंगाल की खाड़ी ठीक है इस side है हमारी बंगाल की खाड़ी अगर हम direction देखें अगेन यहाँ पे north यहाँ पे south यहाँ इस्ट और यहाँ वेस्ट तो अगर बात करते हैं यह हमारा हो गया दक्षिन पूछा जाए दक्षिन पस्चिम में कौन सा है तो अर्ब सागर है दक्षिन में कौन सा है तो हिंद मा सागर है और अगर पूछा जाए हमारा पूरव दक्षिन दक्षिन पूरव में कौन सा है तो बंगाल की खाड़ी है अब यहां पे अंड माननी को बार पूछा गया तो अ पॉइंट है वो क्या कहलाता है इंद्रा पॉइंट कहलाता है जो हमारा इंद्रा पॉइंट है उसको दूसरे किस नाम से जाना जाता है तो उसको पिगमीलियन पॉइंट के नाम से भी जाना जाता है मेरे हिसाब से आपको यह कोश्चन समझ में आ रहे होंगे यह बहुत ही इ लेकिन अगर जनसंख्या की बात करें तो विसल की कुल जनसंख्या का कितने परतीसत बारत में निवास करता है यह बात आपको पता होनी चाहिए नेक्स्ट कोश्चन है यहां पर कि भारत का कुल छेतरफल कितना है तो भारत का कुल छेतरफल जो है वो है 32,87,263 वर्ग किलो मीटर है यहां पर किलो मीटर है वह यह तो भारत का कुल छेतरफल अगर पूछा जाए तो 32,87,263 वर्ग किलो मीटर है यह बात आपको ध्यान रख नेक्स्ट कोस्टन देखोолот कि भारत की सथल सिमा कोणगों से डेशंग यह सबीकिंटो लगे हैं तो एक तो ब सब्रस्ट को करने हैं नेक्स्ट कोस्टन की तरफ हम बढ़ते हैं नेक्स्ट कोस्टनomos की जल सिमा किन देशों से लगती है conception जल सीमा की अगर हम बात करते हैं यान की वाटर बाउंडरी तो मालदिव लगता है सिरलंका बांगला देश के साथ भी हमारी वाटर बाउंडरी लगती है मयानमार और पाकिस्तान देखो पाकिस्तान के साथ हमारी जो लेंड बाउंडरी है वो भी लगती है और जल की जो सीमा वो भी लगती है और इसी तरीके से अगर हम देखें यहाँ पर दूसरा कौन सा देश पढ़ता है यहाँ पर दूसरा आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी नहीं दिखाई दे रहा है मैं next question की तरफ हम बढ़ते हैं यहाँ पर जो बर्मा देश है बिल्कुल बर्मा मयानमार एक ही बात है तो मयानमार इसके साथ भी हमारी land boundary भी है और water boundary भी है नेक्स्ट देखो यहाँ पर कि करक रेखा किन राज्यों से होकर गुजरती है तो करक रेखा जो गुजरती है वो राजस्थान, गुजरात, मध्यपरदेश, चतिसगड, जारखंड, पस्चिम्बंगाल, तिरपुरा और मिजोरम आपसे कई बार ये question भी पूछ लिया जाता है कि करक रेखा बारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है तो बारत के कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है तो टोटल आठ राज्यों से होकर गुजरती है ये बात आपको पता होनी चाहिए ने मिनट ये बात आपको ध्यान रखनी है भारत का जो मानक से में हो तब स्टेंडर्ड टाइम आपको पता होगा कि दूसरे देश के अंदर जो टाइम है वो चेंज हो जाता है तो हमारा जो स्टेंडर्ड टाइम है वो कहां से लिया गया तो वो इलहाबाद के निकट नैनी नाम अकस्थान से लिया गया ये बात आपको ध्यान रखनी है और जो दूसरी बात यहां पे है कि जो भारत का मानक से में ना वो गरीन विच्ट में जो होता है उसके हिसाब से गरीन विच्ट जो टाइम होता है ना उसके हिसाब से हम देखते हैं कि कोन से देश का टाइम उससे क इतना आगे है, साड़े 5 गंटे आगे है, नेक्स्ट कोश्चन यहाँ पे देखो कि भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा से बारत के दक्षिन छोर की दूरी कितनी है, ये इतना इंपोर्टेंट कोश्चन नहीं है, बाकि आप याद रख सकते हैं, 876 किलोमीटर, बारत की सथ किलोमीटर, अब नेक्स्ट कोश्चन यहाँ पे जो आता है, ये भी वेरी इंपोर्टेंट है, ये कोश्चन क्या है, कि भारत की मुख्य भूमी की तट्रेखा कितनी है, देखो तट्रेखा की अगर बात करें, टोटल की तो लगबग 75 किलोमीटर है हमारी, तट्रेखा की अ इडिया है, उसकी अगर हम बाउंडरी की बात करते हैं, तो वो है 600 किलोमीटर, तो भारत की मुख्य भूमी की तट्रेखा की लंबाई है, वो है 600 किलोमीटर, और टोटल अगर हम बात करते हैं, तो वो कितनी है, 75 किलोमीटर, ये बात आपको ध्यान रखनी है, तो आई होप ये सीरीज आपको पसंद आ रही होगी इस सीरीज का जो लिंक है वो प्लेलिस्ट बना के डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दिया गया है आपके एक्जाम तक रेगुलरली आपको इंपोर्टेंट जिक्के और NCC से रिलेटिड जो कोश्चन है उसकी वीडियो मिलती रहेगी इसी तरहें की और वीडियो के लिए जुड़े रहे है प्राउड ग्रूप ओफ NCC यूट्यूब चैनल के साथ नेक्स्ट वीडियो तक जै हिंद जै भारत थैंक्यू वेरी मच